हेलो फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको पांच ऐसे घरेलू उपायों के बारे में बताऊंगी जिससे आप अपने झड़ते हुए बालों को रोक सकते हैं। बाल झड़ने की समस्या से लगभग ज़्यादातर लोग परेशान रहते हैं। हमारे सिर पर एक लाख बालों के रेशे होते हैं। इसमें से एक दिन में 50 से 100 रेशे टूटना सामान्य बात है, लेकिन जब इससे ज़्यादा बाल टूटने लग जाएं तो यह एक चिंता का विषय है। इसके पीछे आपकी उम्र बढ़ना, प्रदूषण, अधिक तनाव, अत्यधिक धूम्रपान, पोषक तत्वों की कमी, हार्मोनल असंतुलन, सिर पर इन्फेक्शन, दवाएं, थायराइड, पीसीओडी, एनीमिया जैसी कई तरह की वजहों से आपके बाल झड़ सकते हैं। चाहे लड़का हो या लड़की, हर इंसान अपने बालों से बेहद प्यार करता है, लेकिन आजकल बढ़ते पॉल्यूशन और केमिकल भरे प्रोडक्ट के इस्तेमाल से आपके बाल कमज़ोर होकर टूटने लगते हैं। इसके साथ ही आज की पीढ़ी जंक फूड खाना ज़्यादा पसंद करती है। ऐसे में उनके शरीर के साथ-साथ बालों को भी सही पोषण नहीं मिल पाता। यही वजह है कि बाल झड़ने की समस्या अब आम हो गई है। अगर आप भी झड़ते बालों से परेशान हैं तो आप आपकी समस्या के अंत का वक्त आ गया है। कुछ आसान घरेलू तरीके अपनाकर आप बालों का गिरना हमेशा के लिए ख़त्म कर सकते हैं। घर में आसानी से उपलब्ध सामग्री से भी बालों को झड़ने से रोकने का इलाज किया जा सकता है। आज हम आपको बता रहे हैं बालों को झड़ने से रोकने के लिए पांच बेस्ट घरेलू उपाय। नीम के पत्ते, ये ना सिर्फ आपके बालों को किसी तरह के इन्फेक्शन से बचाएगा बल्कि बालों का झड़ना भी रोकेगा। सिर पर नीम लगाने से ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है, जिससे बालों को मजबूती मिलती है और बाल झड़ना खत्म हो जाते हैं। इसके लिए कुछ नीम के पत्ते लें और इसे पानी में उबाल लें। अब इससे अपने बालों को धोकर सिर की पाँच से दस मिनट तक अच्छी तरह मालिश करें। कुछ महीनों तक ऐसा करने से आपके बाल टूटना बंद हो जाएंगे और ये समस्या आपको परेशान नहीं करेगी। मेथी के दाने, इसमें फॉलिक एसिड के साथ ही प्रोटीन, विटामिन ए, सी और के होता है। ये बालों को मजबूती देकर उनका गिरना रोकता है। रात भर थोड़े मेथी के दाने भिगो कर रखें और सुबह पेस्ट बनाकर बालों पर लगाएं। एक तौलिए को गर्म पानी में डुबोकर अच्छी तरह निचोड़ लें और सिर पर लपेट लें। आधे घंटे बाद इसे धो लें। एक महीने तक ऐसा हफ्ते में दो बार ज़रूर करें। करी पत्ते। करी पत्ते में एंटीऑक्सीडेंट्स के साथ साथ प्रोटीन और बीटा कैरोटीन मौजूद होता है। ये सभी बालों को मजबूती देकर उनका झड़ना कम करते हैं। इसके लिए कुछ करी पत्ते लें और किसी भी हेयर ऑयल में मिलाकर थोड़ी देर गर्म कर लें। ठंडा हो जाने पर इससे अपने बालों और सिर पर मसाज करें। दो हफ्तों तक ऐसा हर रोज़ करें। प्याज का रस। इसके लिए एक प्याज लें और अच्छी तरह छीलकर बड़े-बड़े टुकड़ों में काट लें। अब इसे मिक्सर में पीसकर इसका जूस निकाल लें। इसमें एक बड़ा चम्मच गुलाब जल और एक चम्मच शहद भी मिला लें। इससे अपने पूरे शरीर, पूरे सिर और बालों पर लगाकर पाँच मिनट तक मालिश करें। आधे घंटे बाद धोकर शैम्पू कर लें। हफ्ते में ऐसा दो बार करें। प्याज की काफ़ी मात्रा में सल्फर होता है, जो सिर में ब्लड सर्कुलेशन बढ़ाकर इनका झड़ना बंद करती है। ग्रीन टी। जो ग्रीन टी बैग्स को दो तीन कप पानी में डालकर थोड़ी देर उबाल लें। जब ये ठंडा हो जाए तो इस पानी से अच्छी तरह अपने बालों को धो लें। इसके बाद बालों को नॉर्मल पानी से भी धोएं। कुछ दिनों तक ऐसा करने पर आपको खुद ही फ़र्क महसूस होगा। ग्रीन टी के इस्तेमाल से आपके बालों को पोषण मिलेगा, जो इसे मजबूती देकर इसका झड़ना कम करने में मदद करेगा। इससे बालों में चमक भी मिलेगी। अगर आपको मेरी ये video pasand aayi हो तो प्लीज़ मेरा चैनल subscribe कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। बाय।